Hello members, welcome back to own channel stock market funda में। अब देखो आज भी part one and part two mix कराऊं, ठीक है। इंट्राडे स्टॉक नहीं डिस्कस करेंगे, सिर्फ निफ्टी का basic points and part two में बहुत सारे कंपनीज के वैसे रिजल्ट है, जोमेटो की अपडेट है, डीएलएफ वगैरह वगैरह, वो सभी चीजें जरूर कवर करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे कुछ व्यूअर्स की क्वेरी थी डीमार्ट, उसके रिजल्ट आए हैं, ठीक है, तो कुछ क्वेरी जरूर कवर करेंगे। ओके, चलो फटाफट आज के वीडियो शुरू कर लेते हैं। ओके, अब देखो सबसे पहला पॉइंट आपको फोकस क्या करना है, मैं आपको निफ्टी का बेसिक ओवरव्यू बता देता हूं। डाउ जोन्स फ्राइडे को फॉल हुआ था डेफिनेटली ढाई सौ तीन सौ पॉइंट, फिर रिकवरी की ऑलमोस्ट स्टेबल क्लोजिंग दी, लेकिन हमारा जो एडजस्ट निफ्टी है वो स्टिल गैप डाउन बता रहा है, ठीक है। मे बी यहाँ पे जो कर्नाटका इलेक्शन है उसकी वजह से हो, ठीक है, कोई, कोई भी रीजन हो सकता है। और अगर आप बैंक निफ्टी देखने जाए तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस पे आ चुका है, ठीक है, लेकिन चांसेस ये बता रहे हैं कि भाई मार्केट में शायद ये रेजिस्टेंस को ब्रेक कर सकता है। तो शॉर्ट एंड सिंपल में अगर फ्राइडे, माफ कीजिएगा, अगर मंडे को निफ्टी गैप डाउन ओपन हो तो चांसेस है सपोर्ट लेके बाउंस कर सकता है, ठीक है। आप मोटा मोटा ये समझो जब तक अठारह दो सौ के ऊपर क्लोजिंग है तब तक निफ्टी पॉजिटिव है। मैं वर्ड यूज कर रहा हूं क्लोजिंग का, ठीक है। निफ्टी अगर आप देखोगे फ्राइडे गया जरूर था लेकिन क्लोज नहीं हुआ, तो अठारह दो सौ के ऊपर क्लोजिंग इज पॉजिटिव. अगर उसके नीचे गया क्लोजिंग पे तो निफ्टी बैंक निफ्टी में शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट बुकिंग आएगी और डेफिनेटली आपकी जो मिड कैप्स है उसमें भी आएगी, क्योंकि मिड कैप्स भी रिटेल निवेशक समझो ध्यान से, मिड कैप्स भी all time life, all time life time high पे पहुंच चुके हैं, जहां पे रेजिस्टेंस मिड कैप्स को तो फेस डेफिनेटली हो रहा है, ठीक है। मैंने जो आपको टेलीग्राम में शेयर किया था वही चीज है कि भाई वहां पे क्या प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, ठीक है। अब देखो एफआई की खरीदारी है एंड रिटेल निवेशक के क्वेश्चन आएगा, सर मान लो मिड कैप्स प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं तो क्या मुझे अभी मिड कैप्स में पूरा स्टॉक आउट कर देना चाहिए, सेल कर देना चाहिए, ठीक है। अब देखो मैं आपको सेल करने के लिए नहीं बोलूंगा श्योर एंड शॉर्ट, ठीक है, उसका रीजन है क्योंकि मिड कैप्स अगर आप देखोगे इतना बड़ा फॉल के बाद वन शॉट में ऊपर गया है तो ये शायद रिट्रेसमेंट हो सकता है, क्योंकि अगर फॉल होना होता तो इतना बड़ा पुल बैक नहीं करता लाइफ टाइम लो से लाइफ टाइम हाई तक, ठीक है। आप भी जानते हैं कि यहाँ पे 52 वीक लो लगाया था और अब ये 52 वीक हाई के पास पहुंच चुका है। तो मैं आपको बोलूंगा थोड़ा वेट कर लो, ये बेसिक रिट्रेसमेंट हो सकता है मे बी 32,000 तक, फिर यहां से एक पुल बैक करेगा मिड कैप्स, तो 32,000 तक का वेट आप कर सकते हैं क्लोजिंग बेसिस पे।
ओके, बात आ जाती है जोमेटो। अब देखो रिटेल निवेशक मुझे क्वेश्चन पूछते रहते हैं, भाई बंधु है तो पूछेंगे डेफिनेटली, और मेरा काम है आपको समझाना। देखो एक क्वेश्चन आता है कि सर जोमेटो के बारे में बताएँ, लॉस में निकाल दूं क्या करें, और प्राइस वार भी है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक मार्केट में नया प्लेयर है, ठीक है, और वो उसने प्राइस कम रखी है जोमेटो एंड स्विगी से, और कितनी कम रखी है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली मैक्सिमम टू मैक्सिमम 45% तक प्राइस चीपर दिखाई दे रही है as compare to Swiggy and Zomato, ठीक है। Open network for digital commerce ऐसा कुछ यहाँ पे नाम आता हुआ दिखाई दिया है। अब अगर पूछे सर ये कहाँ पे मुझे दिखेगा, ठीक है, जैसे कि जोमेटो की एप्लीकेशन होती है मोबाइल एप्लीकेशन, स्विगी की मोबाइल ऐप होती है, एंड्रॉइड या गूगल प्ले स्टोर, जहां पे मतलब प्ले स्टोर है वहां पे। ओएनडीसी कहां पे दिखेगा, तो कि पेटीएम, पेटीएम के अंदर जाओ, सर्च करो ओएनडीसी, आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये बात ध्यान में रखिएगा। अब प्राइस कितने डिफरेंस है समझो ध्यान से। अगर आप देखोगे तो ओएनडीसी के अंदर मैकडोनल्ड का जो एम चिकन मील है वो 190 का है और जोमेटो में 204 का है, ठीक है। आप यहाँ पे प्राइस थोड़ा कंपेयर कर सकते हैं। मोमोज आप देख सकते हैं तो वो 144 का है, जोमेटो में 229 का है। यानी कि सबसे ज्यादा जो प्राइस आपको दिखाई दे रही है ज्यादातर वो जोमेटो में है, उसके बाद स्विगी एंड then ONDC. Clear? तो देखो ये जनरली आप ये समझो कि कमीशन का खेल है, मार्केट में जो आप कमीशन देते हैं, ठीक है, और आप खुद जो चार्ज करते हैं बस उसका खेल है और कुछ नहीं है। तो मेरे हिसाब से अगर मेरा पर्सनल ओपिनियन भी पूछे तो मेरे हिसाब से ज़्यादा ये बंदा टिकना नहीं चाहिए ओएनडीसी, क्योंकि देखो भाई इतना पैसे चार्ज करने के बाद भी अगर जोमेटो लॉस मेकिंग है, ठीक है, तो मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा पैनिक वाली प्रॉब्लम हो सकती है और ये ज़्यादा प्राइस डिफरेंस शॉर्ट टर्म के लिए रह सकता है, माफ कीजिएगा लॉन्ग टर्म के लिए रह सकता है। तो बहुत ही जल्दी ये प्राइस इंक्रीज हो सकती है। तो मेरे हिसाब से आपको जोमेटो में अभी टेंशन नहीं लेना चाहिए, ठीक है। प्राइस वार है डेफिनेटली है, जैसे कि जियो ने पहले कम कम प्राइस रखी थी, उसके बाद उसके पापा ने भी दाम बढ़ा दिए थे, ठीक है। उस टाइम जो मार्केट में टिक गया वो टिक गया। उसके बाद आप देखोगे तो एयरटेल अभी लाइफ टाइम हाई पे ट्रेड करा है, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम किसको नीडेगी, देखो प्रॉब्लम किसको फेस होगी, क्योंकि ये प्रॉब्लम जो प्राइस वार हैंडल नहीं कर सकता, यानी कि जिनके पास कैश फ्लो नहीं है उनको प्रॉब्लम फेस होगी। और जोमेटो के पास पूरा कैश फ्लो है, आप डेफिनेटली बैलेंस शीट चेक कर सकते हैं। उसी की वजह से तो भाई ये लॉस में टिका हुआ है। तो अब ये समझो अभी तक स्टिल पॉजिटिव है। अगर स्टॉप लॉस रखना चाहते हैं तो लॉन्ग टर्म वाले फिफ्टी रुपीज़ का स्टॉप लॉस रख सकते हैं, शॉर्ट टर्म वाले सिक्सटी रुपीज़ के क्लोजिंग का स्टॉप लॉस रख सकते हैं। ये दो आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए, बाकी सीरियस नोट पे टेंशन अभी नहीं लेनी चाहिए।
चलिए बात करते हैं रिटेल निवेशक। अब देखो I am sure आपको समझ में आ रहा है, हमारे वीडियोस आपको समझ में आ रहे हैं, ठीक है। एंड देखो यस्टरडे अदानी ग्रुप भी रखा था भाई, एएसएमसी लिस्ट से बाहर निकलने वाला है, सर क्या होगा, ठीक है। अभी मेरे, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू मायने करता है जनरली अदानी ग्रुप में, क्योंकि एनालिसिस ज्यादातर सटीक रहती है 98% या 99% सिवाय हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के, ठीक है, जाके जरूर देखिएगा। डीएलएफ, अब देखो डीएलएफ के यहाँ पे न्यूज है कि यहाँ पे लोग प्रोजेक्ट लॉन्च कर रहे हैं 20,000 करोड़, टारगेट सेल बुकिंग है, ट्वेंटी, बारह लाख करोड़ की यहाँ पे टारगेट सेल बुकिंग है। काफी बड़ा प्रोजेक्ट है, ठीक है, और इसकी वजह से इनका फ्यूचर रिजल्ट बहुत ही बढ़िया आ सकता है। ओके चलिए अब देख, देखो अब हम रिटेल निवेशक में आपको एक जादू का मंत्र बताना चाहूंगा। जी बिजनेस वाले डीएलएफ को बहुत ही फोकस कर रहे हैं, फोर्स कर रहे हैं। अ, जैसे कि आईटीसी 200 पे था, उसको 400 300 मतलब ऊपर लेके गए, पता नहीं कहां तक लेके गए, लेकिन लाइफ टाइम हाई तक लेके गए हैं आईटीसी को। वैसे ही डीएलएफ पे उतना ही अभी के लिए फोकस कर रहे हैं, ठीक है। तो मे बी ये शायद जा सकता है डीएलएफ, लेकिन अगर आपको अच्छे रियल इस्टेट के स्टॉक चूज करने हैं तो जो लॉन्ग टर्म वाले स्टॉक्स है उसको चूज करो, जिसके अच्छे रिजल्ट आते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, ठीक है। जैसे कि लोधा डेवलपर्स हो गया या प्रेस्टीज इस्टेट हो गया, वैसे स्टॉक ज्यादा चूज करो, वो ज्यादा प्रिफरेबल है, ठीक है। गोदरेज प्रॉपर्टीज हो गया। मैं डीएलएफ में पॉजिटिव हूं, लेकिन इतना भी नहीं कि यहाँ पे डीएलएफ को चूज कर लूं लॉन्ग टर्म के लिए, नहीं, मैं इसमें पैसा रखूंगा तो बिल्कुल भी लॉन्ग टर्म के लिए नहीं रखूंगा, बस for the trading purposes. JSW, अब देखो जेएसडब्ल्यू इंफ्रा का यहाँ पे एक्सपेंशन प्लान अनाउंस हुआ है और IPO भी यहाँ पे होता हुआ दिखाई दिया है फंड एक्सपेंशन करने के लिए, यानी कि पैसे जुटाने के लिए। जेएसडब्ल्यू का इंफ्रा का यहाँ पे डेफिनेटली रिटेल निवेशक को ये IPO वॉच करना चाहिए। देखेंगे कौन से वैल्यूएशन पे आता है, लेकिन ये IPO इंपॉर्टेंट मायने करता है। अब मैं बस वापस एक बड़ी न्यूज है, वो भी रशिया यूक्रेन वार की। ये रशिया, माफ कीजिएगा ध्यान से सुनिएगा, जर्मनी यहाँ पे यूक्रेन की मदद कर रहा है, तीन बिलियन डॉलर की मिलिट्री एड पैकेज प्रोवाइड करने की कोशिश करने वाला है, जो बहुत बड़ी न्यूज है। यानी कि जो वार है अभी भी सिनारियो ऐसा लग रहा है बहुत ही स्ट्रॉन्ग सिनारियो है रशिया एंड यूक्रेन के बीच में, ठीक है। तो रिटेल निवेशकों को फोकस करना चाहिए अभी ये न्यूज डेफिनेटली। लेकिन देखो ऐसी न्यूज अब मुझसे पूछे ना कि सर ऐसी न्यूज क्या इंपैक्ट करेगी, ऐसी न्यूज तभी इंपैक्ट करती है जब निफ्टी या बैंक निफ्टी या आपके स्टॉक्स लाइफ टाइम हाई पे ट्रेड होते हैं, तब छोटी सी छोटी न्यूज इंपैक्ट करती है। एंड मान लो निफ्टी बॉटम पे होता है, जैसे कि आपको पता है कोविड केसेस, बाद में कोविड केसेस यहाँ पे कंटिन्यूसली हाई पे हाई जा रहे थे, लेकिन निफ्टी भी हाई पे हाई जा रहा था, ठीक है। क्यों जा रहा था निफ्टी? क्योंकि भाई कोविड की वजह से फॉल आ चुका था, ठीक है, कोविड की वजह से आ चुका था, तो अभी केस हाई जाए या लो जाए, ऐसा तो है नहीं कि दुनिया मर जाएगी, नहीं मरेगी ना, भले कोविड केसेस हाई जाए। तो इसी की वजह से निफ्टी हाई जा रहा था, बस एज सिंपल एज दैट. तो शॉर्ट में ये समझाना चाह रहा हूं कि भाई इससे अभी ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ निफ्टी है लाइफ टाइम हाई के आसपास पहुंचेगा तो ये ऐसी छोटे मोटी न्यूज छोटा इंपैक्ट करेगी फ्यूचर में, अभी नहीं फ्यूचर में। चलिए मैं बस बात करते हैं फटाफट कुछ result. Neogen chemical sir result कैसे हैं? भाई क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि quarter to quarter year to year weak result आए हैं नियोजन केमिकल्स के। ठीक है, एक बार देख लेते हैं। सी वर्टिकली ऊपर गया था एंड then fall. देखो मैं रिटेल इन्वेस्टर से एक आंसर करना चाहूंगा, एक बात बताना चाहूंगा। पहले तो कोई भी ऐसे स्टॉक ना पकड़ो जो तीन दिन में पचास परसेंट के रिटर्न दे। ठीक है, तेरह सौ का स्टॉक मान लो सत्रह सौ तक जाता है, ना पकड़ो, क्योंकि उसमें शॉर्ट टर्म के लिए कोई किसी ने भगाया होता है। मार्केट में मैनिपुलेशन बहुत चलता है, आप लोगों को बताया नहीं जाता। ठीक है, सेबी को भी पता होता है भाई, अंदर पुलिस वाले को पता ही होता है चोर कौन होता है। लेकिन आप भी जानते हैं कि आपके एरिया में चोर कौन है, वो आपके एरिया के पुलिस वाले को पता होता है। वैसे ही मार्केट में पता होता है कि भाई किसने कितना मैनिपुलेशन किया है। ठीक है, बस आपको बताया नहीं जाता और कुछ नहीं। तो शॉर्ट एंड सिंपल में ये समझो कि इसमें रिजल्ट तो मेरे हिसाब से वीक है, लेकिन मैं ऐसे स्टॉक को टोटली अवॉइड करूंगा, भले आपको ऊपर जाता हुआ दिखाई दे, ज़्यादा फॉल नहीं करेगा ये स्टॉक। एंड बारह सौ का सपोर्ट है स्टॉक में, जैसे कि आप देख सकते हैं बारह सौ का स्टॉक में सपोर्ट है। ठीक है, and monthly negative crossover already ये बना चुका है स्टॉक। अगर एंट्री करनी है तो अठारह सौ पचास के ऊपर जाता है तो आपको एंट्री करनी चाहिए, लेकिन तब तक नहीं करनी चाहिए जब तक ये ब्रेक ना हो जाए, क्योंकि जिस तरह से ट्रेंड बना रहा है ये बंदा फॉल करेगा। देखो यहाँ पे फॉल करने के आसार हैं, एम पैटर्न जैसा कुछ बना सकता है। ठीक है, तो बेटर है wait and watch, result weak है, प्रॉफिट में प्रॉफिट बुक कर लेना, as simple as that. Trent, अब देखो ट्रेंट के रिजल्ट मिक्स है मेरे हिसाब से, इसमें ज़्यादा नेगेटिव मैं नहीं बोल सकता क्योंकि लास्ट मार्च क्वार्टर में रिजल्ट में नेगेटिव था, लॉस थे, अभी प्रॉफिट में है, लेकिन दिसंबर की कंपेयर से वीक है। तो आप ये समझो अनुमान तो उतने ही थे। ठीक है, देखो यहाँ पे ग्रॉस प्लान यहाँ पे आ, आते हुए दिखाई दिए, मैंने ये आर्टिकल भी शेयर किया था टेलीग्राम। तो मेरे हिसाब से ट्रेंड में ज़्यादा प्रॉब्लम आनी नहीं चाहिए। ठीक है, अगर लॉन्ग टर्म रिटेल निवेशक है तो स्टॉक को ज़रूर होल्ड कर सकते हैं, लेकिन वॉलेटाइल स्टॉक है, ये बात ध्यान में ज़रूर रखिएगा, बहुत फाड़ के गिरता है। ठीक है, बाकी देखो लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छी रिटर्न देता है ये स्टॉक।
उसके अलावा मैं बस अफेल इंडिया रिजल्ट वीक है, ठीक है, quarter to quarter year to year result weak है। स्टॉक ऑलरेडी काफ़ी बॉटम पे ट्रेड कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से ज़्यादा फॉल आने के चांसेस नहीं है, ठीक है, हल्के से फॉल होंगे, लेकिन हाँ रिजल्ट वीक आते हुए दिखाई दिए, ठीक है। वेट एंड वॉच कीजिएगा, अगर कॉस्ट टू कॉस्ट आसपास है तो प्रॉफिट या लॉस बुक करना चाहते हैं छोटा मोटा तो कर सकते हैं। स्टॉक का सपोर्ट हज़ार था जो ब्रेक हो चुका है, अभी 800 का सपोर्ट है एंड then इसका सपोर्ट है 600 पे। तो फ्यूचर में अगर 600 पे मिलता है, मैं नहीं बोलूँगा आएगा, लेकिन अगर आता है तो ऐड करने का सोचना जरूर। ओके, चलिए मैं बस बात करते हैं फटाफट आप लोगों की क्वेरीज में। देखो सबसे पहली क्वेरी हो जाती है केईसी। वैसे हमारे वीडियो काफी लंबे हो चुके हैं, लेकिन स्टिल कुछ कवर करेंगे हमारे भाई बंधु की क्वेरीज। पंकज शर्मा का क्वेश्चन था कि सर ब्रेकआउट कर रहा है KEC international, MACD cross over R S A sixty three, आपको क्या लगता है? मैं बता देता हूं वैसे केईसी, वैसे मेरे सॉफ्टवेयर ने बताया था केईसी का स्टॉक, मैं आपको बताना चाहूंगा मेरे सॉफ्टवेयर ने बताया था इसको जरूर फोकस करना चाहिए। तो मैं थोड़ा सा बुलिश हूँ स्टॉक, हालांकि वॉलेटाइल स्टॉक है, ठीक है, तो केईसी में ब्रेकआउट तो डेफिनेटली है, ठीक है, यहाँ पे, लेकिन मैं आपको बोलूंगा कि करंट मंथ यानी कि पंद्रह दिन वेट कर लो करंट मंथ की क्लोजिंग का, ठीक है। पंद्रह दिन के बाद अगर ये स्टॉक यहाँ पे सस्टेन करता है 525 के अबव, वर्ड सुनिएगा तो काम का है। देखो मंथली चार्ट पे क्रॉस हुआ है, लेकिन क्लोजिंग का वेट तो जरूर करना चाहिए, वरना आप फंस जाओगे, ठीक है। तो ये हो गया विलमार। मोहम्मद सर ने पूछा था सर अदानी विलमार में क्या करे? मेरे भाई स्टॉक रेंज में है, कुछ नहीं करना है इसमें अभी के लिए, ठीक है, क्योंकि अदानी ग्रुप के स्टॉक्स दूसरे भागेंगे तो विलमार भागेगा, ठीक है। जिस तरह से यहाँ पे अदानी ग्रुप के अंदर प्रॉब्लम्स क्रिएट की है हिडनबर्ग ने, बस ये शॉर्ट टर्म की प्रॉब्लम है। देखो हिडन, आप शॉर्ट, आप ये समझो ना, आप ऐसा क्यों सोच रहे हो कि भाई आपको लखपति बनना है एक महीने के अंदर, शॉर्ट टर्म के अंदर? ये बिटकॉइन तो है नहीं, लेकिन रिटर्न जरूर देगा क्योंकि कंपनी का पोटेंशियल इतना अच्छा है, ठीक है, रिजल्ट अच्छे दे रहा है। और अगर लॉन्ग टर्म के लिए ये स्टॉक्स रखते हैं और इतने अच्छे रिटर्न देता है तो क्या पता ये स्टॉक वापस बहुत ही बड़ा रन करे, तीन सौ का स्टॉक या चार सौ का स्टॉक चार हज़ार पे ट्रेड करे फ्यूचर में, तब आप पछताओगे उस टाइम पे, ठीक है। क्योंकि जैसे कि मान लो जिस लोगों ने एमआरएफ लिया होगा दो सौ पे, मान लो दो सौ हो गया, चार सौ हो गया, आज एक लाख पे है और वो आज भी नहीं बेचेंगे। क्यों? क्योंकि टॉप पे ट्रेड करता है। लोग को लॉस बुक करना पसंद आता है, प्रॉफिट बुक करना नहीं, ठीक है, क्योंकि एक लाख पे होते हैं वो सोचेंगे दो लाख हो जाएगा, ठीक है, दो का चार हो जाएगा, लेकिन इसमें समझ पा रहे हो तो शॉर्ट एंड सिंपल में थोड़ा वेट करो, रिलैक्स रहो, अभी के लिए साइडवेज है, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है।
ओके, आखिरी दो क्वेश्चन ले लेते हैं, फिर वीडियो क्लोज कर देते हैं। पॉलीकैब सर क्या प्रॉफिट बुक करे? देखो पॉलीकैब में ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रखना, मैं सीरियस नोट पे बताना चाहूंगा, पॉलीकैब इतने बेकार मार्केट में भी बंदा फॉल नहीं किया, यानी कि बंदे में दम है। और ये मेरा one of the hot and favourite stock था, मतलब इससे ज़्यादा अच्छा मैंने स्टॉक लाइफ में नहीं देखा था उस टाइम पे, जब मैंने आपको 600 पे 900 पे दो बार बताया था। अभी भी पॉजिटिव है और मेरे हिसाब से बिल्कुल भी प्रॉफिट बुक करना का कोई सजेशन नहीं, ये बंदा गिरेगा भी नहीं, ठीक है, कोई आसार नहीं है गिरने के। तो स्टॉक्स को होल्ड करो, ये अभी भागने के लिए रेडी हो चुका है, उल्टा आप रैली मिस करोगे और मेरे हिसाब से ये रैली बहुत फाड़ के निकलेगी। तो छोटा मोटा डीप आए बिल्कुल भी पैनिक मत करना पॉलीकैब के अंदर, एंड नॉट इवन टाइटन, ठीक है। तो दोनों मेरे लिए पॉजिटिव है स्टिल, भले छोटे मोटे डीप आए still positive. Okay, last query D Mart. देखो डी मार्ट का रिजल्ट वीक है, लेकिन मैं आपको बोलना चाहूंगा वेट करना, डी मार्ट की क्लोजिंग कहाँ पे रहती है, क्योंकि मेरे हिसाब से ज़्यादा गिरना नहीं चाहिए डी मार्ट, ठीक है। क्लोजिंग का वेट करेंगे और रिजल्ट तो वीक डेफिनेटली है। 3600 पे एक सपोर्ट है और अगर ये ब्रेक हुआ तो 3400 तक जाएगा, लेकिन मैक्सिमम टू मैक्सिमम 3400 तक जा सकता है, इससे नीचे जाना अभी के लिए मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, तो अवॉइड कीजिएगा सेलिंग लॉस में। तो मेंबर्स होप आपको इतनी समझ में पसंद आया है। फिर कोई क्वेरी रहती है कमेंट कीजिएगा, टेलीग्राम में नहीं है जाके जुड़िएगा, एंड व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना है हमारी लिंक से डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, ऑफर्स अभी भी कंटिन्यू है, या 900 की मेंबरशिप ले सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।